सब्सक्राइब कीजिए सीमा स्मार्ट किचन चैनल को, बेल को क्लिक कीजिए, इससे सबसे पहला इजी यमी वेज रेसिपी का मैसेज आपको आएगा। Hello friends, welcome to Seema smart kitchen. आज हम बनाएँगे एंग्री बर्ड केक डेकोरेशन, वो भी बिना केक डेकोरेशन टूल्स यूज़ किए। साथ ही हम केक जेल की रेसिपी भी देखेंगे, इसे भी हम घर पे आसानी से कैसे बना सकते हैं ये देखेंगे, और फिर इससे icing कैसे करें ये भी देखेंगे। इस वीडियो को आप पूरा देखिए और अपने घर पे बनाइए gel icing और फिर केक डेकोरेशन कीजिए, वो भी बिना टूल्स के। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। ये है केक डेकोरेशन और gel icing के इंग्रेडिएंट, और जो इसमें CORN SYRUP दिया हुआ है इसकी रेसिपी ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुकी हूँ, आप देख सकते हैं, और इस वीडियो के आखिरी में उसकी लिंक भी दी हुई है। पहले हम बनाएँगे icing जेल। इसके लिए मैंने एक बाउल में वन थर्ड कप पानी लिया है, उसमें टू टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर मिला दीजिए। अगर आपके पास कॉर्न स्टार्च है तो आप एक चम्मच डालिए और इसे अच्छे से मिला लीजिए। मैं यहाँ इसे माइक्रोवेव में बना रही हूँ, आप चाहे तो इसे लो फ्लेम पे गैस पे भी बना सकते हैं। साथ ही इसमें वन थर्ड कप हम डालेंगे CORN SYRUP. CORN SYRUP की रेसिपी आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी और वीडियो के लास्ट में भी। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लीजिए। अब इसे माइक्रोवेव में रख दीजिए। हाई पावर पे रखना है और लगभग तीन मिनट के लिए सेट कर दीजिए। पर बीच-बीच में इसे हमें निकालना है और चलाना है। दो से तीन बार इसे बाहर निकालिए और चला लीजिए, नहीं तो इसमें गुठलियाँ हो जाएँगी और जेल सही तैयार नहीं होगा। अगर आप इसे गैस पे बनाना चाहते हैं तो एकदम लो फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक इसे कुक कर लीजिए, पर लगातार चलाते हुए ये परफेक्ट कुक हो जाएगा और इंग्रेडिएंट सेम ही रहेंगे। लीजिए, gel icing तैयार है। अब इसमें हम कलर ऐड करेंगे। मैं यहाँ पे इसमें रेड फूड कलर ऐड कर रही हूँ। टू टू थ्री ड्रॉप ऐड कर दीजिए, इतनी icing के लिए काफ़ी होगा, सॉरी इतने जेल के लिए काफ़ी होगा। और मुझे थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर चाहिए, तो मेरे पास नहीं है, इसलिए मैंने रेड फूड कलर में येलो फूड कलर मिला दिया है। इससे ऑरेंज फूड कलर तैयार हो गया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए।
अब इन्हें हम पाइपिंग बैग में भर के साइड में रख देंगे और cake की तैयारी करेंगे। कोई भी cake ले सकते हैं आप। ये रही परफेक्ट cake बनाने के टिप्स, उस cake को भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे चॉकलेट cake लिया है, ये भी मैंने घर में ही बनाया है। इसके टू पार्ट कर दिए हैं और बीच में से whipped cream लगा दी है और ऊपर से भी नाइफ की सहायता से इस पर whipped cream लगा दीजिए। whipped cream की रेसिपी भी आपको चैनल पे मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के लास्ट में भी। नाइफ की सहायता से इसको पूरा कवर कर दीजिए। इसे करना कुछ कठिन काम नहीं है, ये नाइफ से आसानी से किया जा सकता है। पर नाइफ ध्यान रखिए बड़ा ही लेना है, कोई बड़ा चाकू घर में अगर है तो उसे ले लीजिए। ऊपर के पार्ट में थोड़ा ज़्यादा whipped cream लगाइए और अब एक बाउल में या फिर ग्लास में गर्म पानी लीजिए। चाकू को उसमें डुबाते जाइए जिससे कि ये थोड़ा गर्म हो जाए और पेपर टॉवेल से या फिर किसी कपड़े से इसे पोंछते जाइए और इसे प्लेन कर लीजिए इस टाइप से। बाहर की साइड से अंदर की तरफ करना है। और एक छोटा सा टुकड़ा प्लास्टिक शीट का ले लीजिए, इस टाइप का मोटा सा, ये सभी घर में अवेलेबल रहता है फाइल का। और इसे इस टाइप से फोल्ड कर लीजिए और घुमा लीजिए। इससे आपका cake पूरा स्मूथ हो जाएगा, चिकना हो जाएगा और शेप भी परफेक्ट आ जाएगा। और जहाँ पे भी कम whipped cream है वहाँ पे एक्स्ट्रा लगाते जाइए नाइफ से और इससे स्मूथ करते जाइए। बिल्कुल हल्के हाथ से कीजिए, धीरे-धीरे घुमाते जाइए और करते जाइए। थोड़ी सी प्रैक्टिस लगेगी पर हो जाएगा। देखिए ये परफेक्ट हो रहा है। जब मेरे पास cake टूल्स नहीं थे मैं इसी टाइप से cake डेकोरेशन करती थी। लीजिए परफेक्ट स्मूथ हो गया है। अब हम एंग्री बर्ड बना रहे हैं तो हमें सामने का पार्ट प्लेन चाहिए, थोड़ा सा पीछे से उतना अच्छा नहीं हुआ है तो जो भी पार्ट अच्छा है उसे सामने रखेंगे। और अब इस टाइप से इस पे डिज़ाइन बना लेंगे टूथपिक की सहायता से या फिर किसी स्टिक की सहायता से। ये मैंने छोटा सा पेपर पे ड्रॉ करा हुआ है और उससे देख के ही बना रही हूँ। बिल्कुल हल्के हाथ से कीजिए, अंदर तक नहीं करना है। आप अपने बच्चों के पसंद का कोई भी दूसरा कार्टून कैरेक्टर भी ड्रॉ कर सकते हैं और उसे बना सकते हैं। मेरी ड्राइंग तो उतनी अच्छी नहीं है पर मुझे उम्मीद है कि आप लोग मेरे से भी अच्छा बना सकते हैं। जहाँ से भी गलत हो रहा है मैं प्लास्टिक शीट से उसे प्लेन करते जा रही हूँ, आप देख रहे हैं। इसी टाइप से आप भी कीजिए, बिल्कुल हल्के हाथ से बनाइए।
ये लगभग ड्रॉ हो गया है और सबसे मेन पार्ट है इसके आईज। इसे भी बना लीजिए और अब हम बनाएँगे डार्क चॉकलेट गनाश। क्योंकि मेरे पास ब्लैक फ़ूड कलर नहीं है तो इसकी आउटलाइन मैं इससे ही बनाऊँगी। 50 ग्राम डार्क चॉकलेट कंपाउंड में टू टेबलस्पून फ्रेश क्रीम मिला दीजिए और इसे मेल्ट कर लीजिए डबल बॉयलर में या फिर माइक्रोवेव में। इसकी रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पे है, आप देख सकते हैं। सिर्फ़ 30 सेकंड ही इसे गर्म करना है, उतनी देर में ही ये माइक्रोवेव में हो जाता है। और फिर इसे भी पाइपिंग बैग में भर लीजिए। अब तक हमारा cake भी ठंडा हो चुका होगा, उसे हमने फ्रिज से फ्रिज में रख दिया था। और अब इस गनाश से हम आउटलाइन बनाएँगे। आप चाहे तो थोड़ी गाढ़ी भी बना सकते हैं, थोड़ी ये हल्की सी गर्म है, इसलिए थोड़ी रनी है, पर रनी चॉकलेट गनाश हैंडल करने के लिए इजी होती है। इस टाइप से पूरी आउटलाइन तैयार कर लीजिए। और अगर आपके पास ब्लैक फ़ूड कलर है तो आप जेल कलर में उसे मिला के इस आउटलाइन को उसी से बना सकते हैं। और अब साथ ही इसकी चोंच बनाएँगे हम। उसमें ऑरेंज जेल डाल दिया है। और अब हम इसे प्लेन करने के लिए फिर से प्लास्टिक शीट का ही यूज़ करेंगे। ये हर घर में आसानी से मिल जाता है। इस टाइप से प्लेन कर लीजिए। और अब बारी है रेड जेल कलर डालने की। इसे बहुत ज़्यादा डालना है, पर डालने के पहले ध्यान रखिए कि पूरी आउटलाइन पहले बना लीजिए। इससे फिनिशिंग बहुत अच्छा आएगा। आप लोग इसे देख के हंस तो नहीं रहे हैं, क्योंकि मेरी ड्राइंग बिल्कुल अच्छी नहीं है। इस टाइप से इसे पूरे तरफ़ फैला लीजिए। आप लोग इससे अच्छा बना सकते हैं। मुझे तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है। और अब फिर से वही प्लास्टिक शीट लीजिए और हल्के हाथों से इसे फैला लीजिए। ऊपर के पार्ट में जेल को फैला लेने के बाद बारी है नीचे लगाने की। नीचे इस टाइप से लगा लीजिए और जहाँ कहीं भी फिनिशिंग नहीं है, वहाँ पे डबल से जेल कलर डाल लीजिए इस टाइप से। और फिर से हमें एकदम हल्के हाथों से ही इसे फैलाना है। प्लास्टिक शीट से ही प्लास्टिक शीट थोड़ा छोटा कट कीजिए, बहुत बड़ा मत लीजिए। सिर्फ़ हमने जो whipped cream थी, उसे पूरा स्प्रेड करने के लिए बड़ी प्लास्टिक शीट ली थी, इसके लिए छोटी ही लीजिए। और एक्स्ट्रा जेल निकालते जाइए और अलग से पोंछ लीजिए। और इस टाइप से प्लेन कर दीजिए, बिल्कुल इसके ऊपर पूरी डबल कोटिंग हो गई है, एकदम प्लेन हो गया है ये। और अब इस टाइप से ब्लैक गनाश डाल दीजिए और आईब्रोज फिल कर दीजिए।
इसे प्लेन करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये ऑलरेडी थोड़ा सा मेल्ट है तो आसानी से फैल जाएगा। पर अगर लगता है तो हल्का सा इसे फैला लीजिए। और मैंने यहाँ पे चॉकलेट चिप्स आते हैं, उसकी आइज़ बनाई है। आप चाहें तो गेनाश से या फिर जेल से भी बना सकते हैं। और एक्स्ट्रा जितना भी जेल है उसे नाइफ की सहायता से निकाल दीजिए। लीजिए, तैयार है एंग्री बर्ड केक, वो भी विदाउट डेकोरेशन टूल्स। फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो फटाफट लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और साथ ही कुछ सजेशन देना चाहते हैं तो वेलकम. और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए। फ्रेंड्स, अगर आप इस टाइप के cake टूल्स के बिना रेसिपी देखना चाहते हैं या फिर cake टूल्स के साथ और भी रेसिपी देखना चाहते हैं तो please write down in the comment section. और साथ ही न्यू अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ। Bye bye.